नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे किसी देश की currency की वैल्यू इतनी डाउन हो सकती है कि प्रोडक्ट और सर्विसेज के प्राइस हर 24 घंटे में डबल होने लग जाएं और अगर लोगों को लोकल शॉप से एक मिल्क या ब्रेड का पैकेट भी खरीदना हो तो उसके लिए भी नोट से भरा हुआ बैग लेकर जाना पड़े। साथ में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि zimbabwe कैसे इस हिस्ट्री के worst currency crisis से बाहर निकला। Zimbabwe, जिसको ऑफिशियली इंडिपेंडेंस 18 अप्रैल 1980 में मिली थी, उस टाइम पे Zimbabwe currency यानी कि zimbabwe dollar की वैल्यू ऑफिशियल एक्सचेंज में us dollar से भी ज्यादा थी। 1980 के बाद कुछ सालों तक zimbabwe ने अच्छी ग्रोथ शो की, चाहे वह हेल्थ सेक्टर हो या एजुकेशन सेक्टर या बात हो ओवरऑल जीडीपी की। लेकिन उन्नीस सौ इक्यानवे से 2008 तक zimbabwe के तत्कालीन प्रेसिडेंट Robert Mugabe की गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे अनरियलिस्टिक डिसीजन लिए जो डायरेक्टली zimbabwe की हिस्ट्री के worst currency crisis का कारण बने। लेट 1990 के बाद zimbabwe गवर्नमेंट ने लैंड रिफॉर्म्स करना शुरू किया। 1980 से 1990 में लैंड रिफॉर्म्स इसलिए नहीं किए गए क्योंकि लैंकेस्टर हाउस एग्रीमेंट के तहत व्हाइट जिम्बाब्वेन को पहले 10 साल स्पेशल प्रोटेक्शन दी गई थी। यहाँ पर गवर्नमेंट ने धीरे धीरे लैंड को रीडिस्ट्रीब्यूट करना शुरू किया और फिर 2000 में प्रेसिडेंट Robert Mugabe एक ऐसा लैंड रिफॉर्म लेकर आए जिसके अकॉर्डिंग फोर्सफुली व्हाइट फार्मर से लैंड को छीनकर zimbabwe के ब्लैक सिटीजन को दिया जाने लगा। उसका मानना था कि कॉलोनियल टाइम के दौरान ब्लैक फार्मर से लैंड को छीनकर व्हाइट लोगों को दिया गया था। अब इसके नेगेटिव इफेक्ट्स ये हुए कि एक तो लैंड ज्यादातर उन लोगों को दी गई जो प्रेसिडेंट रॉबर्ट के करीबी थे, जिससे करप्शन बहुत ज्यादा बढ़ गया था, और दूसरा जिन नीडेड ब्लैक सिटीजन को लैंड दी गई थी उनके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं था कि जिससे वे अच्छी खेती कर सके। तो इसलिए 2000 से 2009 तक zimbabwe के फूड प्रोडक्शन सिस्टम में भारी गिरावट देखने को मिली और इसका अल्टीमेट इफेक्ट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर भी पड़ा। इस दौरान तंबाकू, जो zimbabwe की मेजर कैश क्रॉप थी, के प्रोडक्शन में शार्प डिक्लाइन देखने को मिला। इंडिया जैसी कंट्री में जहां कोविड नाइन्टीन के टाइम पीरियड को छोड़कर देखें तो जहां अनएम्प्लॉयमेंट रेट 5 टू 6% रहता है, वह zimbabwe में 80% तक पहुंच गया था, जिसके कारण भूखमरी भी पीक पर थी। और दूसरा, zimbabwe गवर्नमेंट का गलत डिसीजन ये था कि उन्होंने Democratic Republic of Congo war में अपनी नेशनल आर्मी को भेज दिया था, जिसमें zimbabwe गवर्नमेंट का बहुत सारा फंड यूज हो रहा था। और 1999 में कोंगो कॉन्फ्लिक्ट में इन्वॉल्व होने के कारण United State of America, IMF और यूरोपियन यूनियन ने zimbabwe के ऊपर हार्श economic सैंक्शन लगा दिए और कुछ समय बाद zimbabwe को कॉमनवेल्थ से भी बाहर निकाल दिया। कॉमनवेल्थ जनरली उन कंट्रीज का ग्रुप है जो ब्रिटिशर्स की कॉलोनी रही थी, इसमें इंडिया भी शामिल है। ज्यादा करप्शन होने के कारण zimbabwe के बैंक ने लोन देना बंद कर दिया। इससे लोगों को लोन न मिलने के कारण कैपिटल डेवलपमेंट एक प्रकार से रुक सा गया था।
अब यहाँ पर रोल आता है Zimbabwe Currency Crisis के मेन कल्प्रिट यानी कि Zimbabwe मॉनेटरी पॉलिसी का। अब कोंगो में तैनात आर्मी पर्सनल और गवर्नमेंट ऑफिशियल को हाई सैलरी देने के लिए रिजर्व बैंक ऑफ Zimbabwe ने quantity theory of money को तोड़ना स्टार्ट कर दिया, यानी कि उन्होंने जरूरत से ज्यादा नोट छापने स्टार्ट कर दिए। Quantity theory of money कहता है कि the general price of goods and services is directly proportional to the amount of money in circulation. इसका सिंपल सा मतलब ये है कि मार्केट में जितनी वैल्यू के गुड्स एंड सर्विसेज मौजूद हैं उतना ही पैसा मार्केट में सर्कुलेट होना चाहिए। अगर आप पैसे को डबल कर दोगे और यदि प्रोडक्ट और सर्विसेज वही रहेंगे तो चीजों के दाम डबल हो जाएंगे। इसे धीरे धीरे currency की वैल्यू कम होना शुरू हो जाती है। इसलिए गवर्नमेंट अपनी मनमर्जी से नोट प्रिंट नहीं कर सकती। अगर करेगी तो उसको उतनी ही वैल्यू के गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करके मार्केट में उतारना पड़ेगा। लेकिन कंट्रोल्ड वे में ज्यादा नोट प्रिंट करना भी जरूरी होता है, जिससे लोगों के हाथों में थोड़ा पैसा होने के कारण चीजों के बाहर बढ़ेंगे, जिससे चीजों के थोड़े प्राइस बढ़ने से और हाई डिमांड के कारण मैन्युफैक्चरर के मन में भी थोड़ा लालच आएगा, जिससे वह अपना प्रोडक्शन बढ़ाना पसंद करेगा। इसलिए कहा जाता है कि economic डेवलपमेंट के लिए थोड़ी महंगाई का होना भी जरूरी है। वापस टॉपिक पर आते हैं। अब यहाँ पर Zimbabwe के ज्यादा currency प्रिंट करने की चॉइस के कारण 2008 में तो हालात इतने वर्स हो गए थे कि जून 2008 में तो चीजों के प्राइस एनुअली 11.2 मिलियन परसेंट के रेट से बढ़ रहे थे और वहीं मिड नवंबर 2008 में यह नंबर हो गया था 79.6 बिलियन पर मंथ। यह देखा गया था कि उस टाइम पे Zimbabwe में महंगाई यानी कि चीजों के दाम हर 24 घंटे में डबल हो रहे थे। Zimbabwe ने किस लेवल पर नोट छापे उसका अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि एक नोट तो Zimbabwe रिजर्व बैंक ने 100 ट्रिलियन Zimbabwe dollar का प्रिंट किया था। 2008 में गवर्नमेंट एम्प्लॉय जैसे टीचर्स और अदर एम्प्लॉय को ट्रिलियंस में सैलरी दी जाने लगी थी, लेकिन उसका क्या फायदा। 2008 में वन us dollar की value trillions of Zimbabwe dollar से भी ज्यादा हो गई थी। 2008 में Zimbabwe में पेपर मनी इतनी ज्यादा हो गई थी कि उसकी वैल्यू इतनी ज्यादा गिर गई थी कि लोगों को लोकल शॉप पर बैग में पैसे भरकर लेकर जाने पड़ते थे और उनको उसके बदले में बड़ी मुश्किल से एक ब्रेड का पैकेट मिलता था। इन सब के बावजूद रिजर्व बैंक ऑफ Zimbabwe ने Zimbabwe में Hyperinflation का कारण माना USA, IMF और यूरोपियन यूनियन के सैंक्शन को। दोस्तों, Hyperinflation उस कंडीशन को बोला जाता है जब वस्तुओं के प्राइस बहुत जल्दी और अनकंट्रोल्ड वे में बढ़ने लग जाएं। जनरली जब वस्तुओं के प्राइस मंथली 50% से ज्यादा बढ़ने लग जाएं तो उस कंडीशन को Hyperinflation बोला जाता है। ये जनरली पेपर मनी की सप्लाई बढ़ने से होता है जो currency की रियल वैल्यू को डाउन कर देता है। अब ये जानते हैं कि Zimbabwe इस संकट से बाहर कैसे निकला। इस एक्सट्रीम Hyperinflation के साथ फाइट करने के लिए Zimbabwe गवर्नमेंट ने सबसे पहले इस मुसीबत के मेन कल्प्रिट यानी कि मॉनेटरी पॉलिसी में चेंज किए। Zimbabwe ने फॉरेन currency जैसे us dollar, यूरो और दूसरी करेंसीज को ऑफिशियली अडॉप्ट करना शुरू कर दिया था।
इस दौरान लोगों को फॉरेन करेंसीज के कई ऑप्शन दिए गए, लेकिन लगभग 80% से भी ज्यादा ट्रेड zimbabwe में us dollar में होने लगा था। इससे लोगों का currency की वैल्यू में वापस विश्वास बढ़ा और 2009 के बाद से तो zimbabwe गवर्नमेंट ने zimbabwe dollar को प्रिंट करना ही बंद कर दिया था। फिर 2015 में तो zimbabwe के फाइनेंस मिनिस्टर ने ये तक बोल दिया था कि उनका अब अपनी नेशनल currency को वापस लाने का कोई इरादा नहीं है। इस तरह इन सभी स्टेप्स का फायदा ये हुआ कि 2008 के बाद से महंगाई धीरे-धीरे गिरने लगी, जो जुलाई 2018 में गिरकर सिर्फ 4.3% रह गई थी। लेकिन शायद zimbabwe गवर्नमेंट ने 2018 के Hyperinflation से कुछ सीखा नहीं, तभी तो 2019 में zimbabwe के फाइनेंस मिनिस्टर मथुली एनक्यूब ने फिर से न्यू zimbabwe currency को इंट्रोड्यूस कर दिया और इससे zimbabwe में Hyperinflation फिर से आ गया। इस बैड economic रिफॉर्म के अलावा 2019 के ड्राउट और कोविड नाइन्टीन ने हालात को और बदतर कर दिया। इसका नतीजा ये निकला कि फेब 2020 में वापस zimbabwe में inflation रेट 540.16% तक पहुंच गया था और 2022 के कई मंथ में भी 200% से ज्यादा रहा। यहाँ पर कुछ लोगों का मानना है कि zimbabwe वापस 2008 के Hyperinflation की तरफ बढ़ रहा है। यहाँ पर zimbabwe गवर्नमेंट को अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को काफ़ी टाइट करने की ज़रूरत है। ये थी दोस्तों zimbabwe के worst currency crisis के बारे में जानकारी। मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।